ravi shastri और sourav ganguly का नाम जब जब जुबां पर आता है तो एक जंग जो है सामने अपने आप आती है, और ये जंग जो है वो छेड़ी गई नहीं इन दोनों के द्वारा, ये खुद हमने छेड़ी है, ये मीडिया की बात है। लेकिन रिश्ते अच्छे नहीं लगते कभी, इसलिए नहीं लगते क्योंकि कभी दोनों सामने साथ में बैठ के नहीं बात करने आए। कभी भी अगर मैं बात करूं bcci का जो भी मीटिंग होता है उसमें ravi shastri होते नहीं है। क्यों नहीं होते, ये बहुत बड़ा सवाल होता है। कैप्टन होते हैं, वाइस कैप्टन होते हैं, लेकिन आखिर कोच कहाँ है, ये सवाल है। लेकिन ravi shastri की भी एक दाद देनी पड़ेगी। हमने वर्ल्ड कप में 2019 में सेमीफाइनल हारा था, उसके बाद जितने मैचेस हमने खेले सारे सीरीज जीत लिए। दादा को कहने के लिए एक मौका तक नहीं दिया कि bcci के अध्यक्ष ने एक बार कहा भी था, उनसे एक रिपोर्टर ने पूछा कि क्या ravi shastri ही कंटिन्यू करेंगे एज अ कोच, तो दादा ने साफ कहा काम करेंगे तो करेंगे, अगर वो काम अच्छा करते हैं, बेहतर काम करते हैं तो हम जरूर उन्हें फॉरवर्ड करेंगे, लेकिन हाँ अगर वो काम अच्छा नहीं करते तो फिर हम उनको हटाने का सोच भी सकते हैं। लेकिन उसके बाद से देखिए जी, ravi shastri ने कुछ भी ऐसा किया नहीं कि दादा के पास कोई सवाल पैदा होने में कि यार वो bcci के अध्यक्ष होने के नाते team india के कोच को बदल दें। हमने श्रीलंका के साथ सीरीज खेली टी ट्वेंटी की, हम वो जीत गए। अब ऑस्ट्रेलिया के साथ खेलना, लेकिन दादा का एक चीज कहना है, उन्होंने कहीं ना कहीं ravi shastri को ही कहा है कोट करके कि अगर जीतना है तो ऑस्ट्रेलिया की सीरीज जीतो, ऑस्ट्रेलिया से जीत के दिखाओ। वो टीम है David Warner, Steve Smith, Aaron Finch, Mitchell Starc, तमाम लोग आएंगे, मार्नस लाबुशेन, ये सब खेल रहे हैं। अगर आप अगर इन धुरंधर से जीतते हो तब हम मानेंगे कि आप वाकई टीम में हो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि team india को हम कमा के, क्योंकि team india जिस तरीके से जीत रहा है, हमारे देश का जो नाम रोशन कर रहा है team india, भारत का ये जो झंडा लहरा रहा है, वो लगातार काबिल तारीफ वाला काम हो रहा है, क्योंकि सारे खिलाड़ी अपना दमखम दिखा रहे हैं। Virat Kohli as a captain पूरा काम कर रहे हैं। और अब india vs australia 14 जनवरी से 3 ओडीआई मैचेस हम खेलेंगे। और दादा ने सीधा सीधा कह दिया ravi shastri को कि जीतना है, दम है तो ऑस्ट्रेलिया की सीरीज जीत के दिखाओ। फिलहाल दीजिए इजाजत और देखते रहिए next9sports।